सब्सक्राइब कीजिए हमारी ऑनलाइन स्टडी ग्रुप को और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए इस रिंग के बटन पर क्लिक कीजिए। Thank you so much.
Hello दोस्तों, नमस्कार। मैं अजय तिवारी अपने चैनल एग्जाम तक में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि आज का हमारा टॉपिक है रेलवे R P F S I का एक्सपेक्टेड cutoff. दोस्तों, cutoff बताने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं कि दोस्तों, जिस प्रकार हमारी एक यूट्यूब चैनल है उसी प्रकार हमारी ऑफलाइन कोचिंग भी है। तो यदि आप एक स्टूडेंट हो और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और पास में बनी हुई बेल पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाले समय में हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और बुक्स प्रोवाइड कर सकें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि रेलवे में R P F की पुलिस और एस आई दोनों की ही एग्जाम हुए हैं। पुलिस में थोड़े से ज़्यादा पद थे और एस आई के थोड़े से कम पद थे। तो आज मैं अभी इस वीडियो में आपको railway protection force S I sub inspector की एक्सपेक्टेड cutoff के बारे में बताने जा रहा हूं। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले इसके बारे में जान लेते हैं कि इसमें कितनी वैकेंसी थी। तो आप सभी लोगों को मालूम होगा कि इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी थी ग्यारह सौ बीस। इन ग्यारह सौ बीस वैकेंसी में मेल की वैकेंसी थी आठ सौ उन्नीस और फीमेल की थी तीन सौ एक। और आप सभी लोगों को मालूम है इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस एक सौ बीस, एक सौ बीस क्वेश्चन थे और आपको इनको सॉल्व करने के लिए नब्बे मिनट्स, मतलब नब्बे मिनट में आपको एक सौ बीस क्वेश्चन सॉल्व करने थे। नेगेटिव मार्किंग भी थी, आपको सभी लोगों को मालूम होगा कि इसमें नेगेटिव मार्किंग थी वन बाई थ्री की। तो ये इसका बेसिक है कि टोटल वैकेंसी थी ग्यारह सौ बीस, मेल के लिए थी आठ सौ उन्नीस, फीमेल के लिए तीन सौ एक, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन एक सौ बीस, नब्बे मिनट का समय मिला था आपको, वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग थी। अब चलिए चलते हैं इसके एक्सपेक्टेड cutoff के बारे में। तो दोस्तों, यदि आप जनरल कैटेगरी के हो और आपके सेवेंटी से सेवेंटी थ्री के बीच मार्क्स बन रहे हैं तो मेरी मानो तो आप फिजिकल के लिए तैयारी कर लो अभी से स्टार्ट। उसका कारण है कि कि जिस भी एग्जाम में फिजिकल होता है उसका cutoff कम ही जाता है। यदि आप ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके सिक्सटी सेवन से सेवेंटी के बीच मार्क्स बन रहे हैं, I mean sixty seven plus marks बन रहे हैं, तो आपका हंड्रेड परसेंट आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और यदि आप एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके सिक्सटी फाइव से प्लस है मार्क्स, तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और यदि आप एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके सिक्सटी टू प्लस मार्क्स हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। अब आप कह सकते हो कि सर इतना कम cutoff क्यों बता रहा हूं मैं, उसका रीजन यह है कि जितने भी ऐसे एग्जाम होते हैं जिसमें फिजिकल मांगा जाता है उसमें पहले तो जितना वैकेंसी होती है उससे बहुत सारे कई गुना स्टूडेंट को बुलाया जाता है। किसी किसी एग्जाम में छह गुना, किसी में पांच गुना।
अप्रॉक्स ज़्यादातर एग्जाम में दस गुना या पाँच गुना ही बुलाया जाता है। तो इसमें आप समझ सकते हो कि काफ़ी स्टूडेंट को बुलाएंगे वो। और दूसरी बात यह है कि लगभग पचास से सत्तर परसेंट स्टूडेंट तो फिजिकल में बाहर हो जाते हैं। और इसमें तीसरी बात यह है कि नेगेटिव मार्किंग काफ़ी ज़्यादा थी, one by three negative marking थी, इसलिए बहुत सारे मार्क्स कट भी जाएंगे, है ना। स्टूडेंट के जितने मार्क्स कम करके आएंगे नेगेटिव मार्किंग होकर थोड़े से कम हो जाते हैं, उस हिसाब से फिजिकल भी है, है ना। और बहुत सारे रिक्रूटमेंट हो चुके हैं रेलवे में, अभी आपको टेक्निकल का हुआ है, अभी और भी वैकेंसी आ रही है नई नई। तो इस हिसाब से जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि सबसे पहले लोको पायलट टेक्नीशियन का फॉर्म निकला, रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म निकला, अभी अभी वर्तमान में रेलवे जे ई का फॉर्म निकला हुआ है टेक्निकल वालों के लिए, RPF का फॉर्म निकला था, RPF एस आई और पुलिस का निकला था। तो इतनी सारी वैकेंसी रेलवे ने निकाली है। तो आप जानते हो कि जब कोई स्टूडेंट एक परफेक्ट हो जाता है, सारे सब्जेक्ट को अच्छे से जानने लगता है, समझने लगता है, तो उसकी जब एग्जाम का क्वालिफाई होना स्टार्ट होता है ना, तो सारे एग्जाम क्वालिफाई होने लगते हैं। और एक समय तक ऐसा होता है कि कोई भी एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता, लेकिन जब क्वालिफाई होना स्टार्ट होता है ना, एक नहीं जितने भी फॉर्म फिल करता है वो सारे क्वालिफाई हो जाते हैं। तो बहुत सारे, क्या सारे ही स्टूडेंट हैं जिन्होंने सारे ही फॉर्म फिल किए हैं रेलवे के। तो आपको मालूम है कि इसमें बहुत सारे जो वेटिंग लिस्ट बनेगी, ग्रुप रेलवे ग्रुप डी की भी क्लियर होगी, RPF की भी क्लियर होगी, RPF एस आई पुलिस में। कारण यह है कि कि जो अच्छी पोस्ट होती हैं वो जो टैलेंटेड लोग हैं या फिर जो काफी दिनों से तैयारी कर रहे हैं, टैलेंट तो कोई नहीं होता, तैयारी करते करते परफेक्ट जरूर हो जाते हैं लोग। तो जो परफेक्ट लोग हैं या जो काफी दिनों से तैयारी कर करके परफेक्ट बन चुके हैं, वो क्या करेंगे, वो टेक्निकल की जो लोको पायलट की है फिर टेक्नीशियन वाली है वो पोस्ट ले लेंगे। तो रेलवे ग्रुप डी की भी बहुत सारी पोस्टें खाली हो जाएंगी, तो इसमें आपकी जो वेटिंग लिस्ट है वो क्लियर हो जाएगी। तो बस आपको फिजिकल के लिए बुलाया ही जाएगा। यदि आपके इतने मार्क्स हैं तो खुद पर कॉन्फिडेंस तो खुद पर कॉन्फिडेंस रखिए और फिजिकल के लिए तैयारी कीजिए। Thank you for watching.